दोस्तों मेरा नाम है कुमकुम बिनवाल आपने एक चीज नोटिस कियोगी कहीं आप घूमने जाते हैं किसी फांक्शन में जाते हैं कोई इवेंट तो एक खास तरह की लोग होते हैं जो गंटों बस फोटो खीशते रहते हैं पूरा दिन वीडियो बनाते रहते हैं मतलब उनका मकसद ही होता है कि कैसे अच्छी रील बन जाए फोटोस पोस्ट हो जाएं उसमें लाइक सा जाए फ़लान धिमकाना कई बार तो नहीं देखकर मैं सोचती हूँ कि इन लोगों का मकसद एंजॉय करना है क्या रील बनाना है ऐसा ही एक महाशाय कर रहे थे लखनाओ पर शोर करते हुए केक की होली शुरू कर देख दूसरे पर केक बाता शुरू कर दिया आसपास हर जगा केकी केक बकाइदा इसका वीडियो बनाया जा रहा था दिखाने के लिए कि भाई अपना कितना बड़ा स्टड है दोस्तों बीच चुराहे इन सब से केकी केक फैल गय लेकिन इन लड़कों को क्या पढ़ी है न उनकी तो मौट चल रही है इस दौरान गौतम पर दी थाना पुलिस को इस बात की किसी ने जान कर रही है दी पुलिस की टीम मौके पर पहुँची तो लड़कों का ग्रूप वहां से खिसकने की कोशिश करी रहा था इन पुलिस ने रेखा और सड़त पर कई जगा केक फैला हुआ पुलिस ने रोका सबको और ऐसे चो सुधीर अवस्ती ने लड़कों को पकड़ लिया पहले तो खूब अच्छे से लटाड़ा अच्छे से डाठा और सुनिये जहां जहां लड़कों ने केक फेक फेक कर गंदगी फैला पुलिस कर्वियों ने अपने सामने सब लड़कों से केक साफ करवाया और फिर इसका वीडियो बनाया गया अब वो किसने बनाया यह तो पता नहीं लेकिन यह वीडियो वारल हो गया तो राजर बाबू आय थे चौराहे पर सचधच कर केकम केक करने पुलिस ने सबसे सफाई करवा दी अब केक काटने वाले वीडियो का तो पता नहीं लेकिन पाटी के कपड़ों में यह केक साफ करने वाले इन लड़कों का यह वीडियो हो गया है वाइरल दोस्तों यह जब सफाई हो गई तो पुलिस ने लड़कों को अच्छे से डाठा भी उनसे का कि यह आम रास्ता है यह आपका घर नहीं क्या पुछ भी कर सकते हैं तो तुमारा घर थोड़ए नहां है दोस्तों आज कला सोचल मीडिया में खूब चल रहा है जितने अक्षर का नाम होता है उतने सारे केक हो जैसे क्यूम क्यूम छे अक्षर है तो छे केक लगाए जाएंगे फिर बर्दे बॉय या बर्दे गल जो भी है वो आते हैं सबके साथ मिलके केक काटते हैं बोनट में बाइक की बोनट में और उसके बाद ऑग केक जो छे साथ केक चार पांच केक लाए गए वो एक दूसरे पर फेके जाते हैं यह होता है बर्दे सलिबरेटर उसमें कोई दिखके ने किसी को करना है करें लेकिन अपने घर में करें भाई ठीक है किसी को केक की होली खेल कर अप अपने घर पर करो सड़क पर नहीं यहां गंदगी फेलाओ को जो साफ़ी खुदाई करना पड़ेगा आपको लखनों कुलिस का एक काम कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा